Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Seven Segment Displays के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर इसकी वर्किंग को भी देखेंगे। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ से आप लोग इसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं Seven Segment Display होता क्या है। तो देखिए, Seven Segment Display जो है वो एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है जिसके थ्रू हम लोग अपनी न्यूमेरिक डिजिट्स को और साथ ही साथ कुछ अल्फ़ाबेट्स को भी डिस्प्ले करवा सकते हैं। अब Seven Segment Displays को बनाने के लिए हम लोगों को यहाँ पर सेवन एलईडीज की ज़रूरत पड़ती है और इन सेवन एलईडीज को बेसिकली हम लोग एक पर्टिकुलर रेक्टेंगुलर फैशन में अरेंज करते हैं। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, ये हम लोगों की Seven Segment Display है। इसमें हम लोग सेवन अलग अलग एलईडीज को कुछ इस पैटर्न में सेट करते हैं। ये आप देख सकते हैं हम लोगों का ए एलईडी है, ये बी है, फिर C, D, E, F, G, total आप लोगों की यहाँ पर सेवन एलईडीज हो जाती हैं। और इसके अलावा एक एक्स्ट्रा एलईडी भी आप लोगों को कहीं कहीं पर मिल जाएगी जिसके थ्रू आप लोग यहाँ पर कोई डेसिमल पॉइंट अगर है उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था जो हम लोगों के Seven Segment Display है इसके थ्रू हम लोग अपने नंबर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं और साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर अपने कुछ अल्फ़ाबेट्स को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आप सारे के सारे अल्फ़ाबेट्स को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं, जैसे आप लोगों का के है, M, N, Q, T, V, W, X, Y, Z, ये सारे जो हम लोगों के अल्फ़ाबेट्स हैं इनको हम लोग Seven Segment Display के थ्रू रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। इनके अलावा जो हम लोगों के अल्फ़ाबेट्स होते हैं ऑफकोर्स उनको आप यहाँ पर रिप्रेजेंट करवा पाएंगे, ठीक है, बट इनको हम यहाँ पर इसके थ्रू रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। तो ये हम लोगों का थोड़ा सा डिसएडवांटेज होता है Seven Segment Display का। और प्रैक्टिकली अगर आप देखना चाहें Seven Segment Display तो वो कुछ ऐसी दिखती है, वैसे आप लोगों ने कहीं ना कहीं इसको देखा ही होगा। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग देखते हैं अपने Seven Segment Displays के टाइप्स को। So based on concept of operation हम लोगों के जो Seven Segment Displays हैं वो दो टाइप्स के हो सकते हैं। इसमें फर्स्ट हम लोगों का है कॉमन कैथोड और सेकंड है कॉमन एनोड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कॉमन कैथोड है और ये हम लोगों का कॉमन एनोड है। तो वन बाय वन इनके बीच में क्या बेसिक डिफरेंस है इस चीज को हम लोग समझ लेते हैं। So common cathode seven segment display में बेसिकली हम लोग जितनी भी यहाँ पर एलईडीज की नेगेटिव टर्मिनल्स हैं उनको कॉमन कर देते हैं, या फिर आप कह सकते हैं उनको हम लोग आपस में इंटरकनेक्ट कर देते हैं। इस वजह से इसको हम लोग common cathode seven segment display बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों की सेवन डिफरेंट एलईडीज हैं। अब इन एलईडीज की जो नेगेटिव टर्मिनल्स हैं उनको देखिए हम लोगों ने आपस में इंटरकनेक्ट कर दिया और इनको हम लोग यहाँ से ग्राउंड कर देते हैं, ठीक है। Now suppose अगर आप लोगों को यहाँ पर टू नंबर रिप्रेजेंट करना है इस कॉमन कैथोड के थ्रू तो कैसे करेंगे? तो देखिए टू नंबर अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर जो ए एलईडी है इसको ऑन करना पड़ेगा, बी को ऑन करना पड़ेगा, जी को आपको ऑन करना पड़ेगा, ई को ऑन करना पड़ेगा और डी को ऑन करना पड़ेगा। सो, अगर आप लोग यहाँ पर इन पर्टिकुलर एलईडीज को ऑन करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर जो कॉमन कैथोड वाली टर्मिनल है इसको ग्राउंड करना होगा और इसके बाद हम लोग जो ए है इसको पॉजिटिव देंगे, बी को भी आप पॉजिटिव देंगे और इसके बाद सी को आप लोग यहाँ पर कुछ नहीं देंगे या फिर आप कह सकते हैं माइनस आप देंगे और इसके बाद जो डी है इसको हम लोग पॉजिटिव देंगे, ई को हम लोग पॉजिटिव देंगे और एफ को नेगेटिव और जी को आप यहाँ पर पॉजिटिव देंगे। तो यहाँ पर पॉजिटिव का मतलब ये है कि आप लोगों को वन देना होगा और नेगेटिव का ये मतलब है कि आपको जीरो देना होगा अगर आप इस चीज को Microcontroller के थ्रू कंट्रोल कर रहे हैं तो, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम बात करें कॉमन एनोड की, तो इसमें हम लोग जो एलईडीज की सारी पॉजिटिव टर्मिनल्स हैं उनको आपस में इंटरकनेक्ट करके कॉमन कर देते हैं और इस वजह से ही हम लोग इसको यहाँ पर कॉमन एनोड बोलते हैं। एनोड का मतलब बेसिकली यहाँ पर पॉजिटिव है और कैथोड का मतलब नेगेटिव है। तो अगर आप लोगों ने सारी पॉजिटिव्स को कॉमन कर दिया तो वो हम लोगों का कॉमन एनोड है और आ, सारे नेगेटिव्स को आपने कॉमन कर दिया तो वो हम लोगों का कॉमन कैथोड है, ठीक है। तो अब समझते हैं जो हम लोगों का कॉमन एनोड है उसमें हम लोग कैसे चीज़ों को डिस्प्ले करवाएंगे। ना सपोज अगर आप लोग यहाँ पर कॉमन एनोड के थ्रू टू रिप्रेजेंट करवाना चाहते हैं तो आप लोगों को देखिए यहाँ पर ए को ऑन करना होगा, बी को ऑन करना होगा, जी को ऑन करना होगा, ई और डी, इन सबको आपको यहाँ पर ऑन करना होगा, ठीक है। सो, अब हम लोगों का ये कॉमन एनोड है तो सबसे पहले आप लोगों का जो यहाँ पर कॉमन टर्मिनल है इसको आप लोग प्लस देंगे और इसके बाद जिस जिस एलईडी को आप ऑन करना चाहते हैं उसको आप लोगों को यहाँ पर माइनस देना होगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जब होगा तभी हम लोगों की एलईडी वहां पर ऑन होगी। तो आप लोगों को यहाँ पर जो ए है इसमें माइनस देना होगा, बी में आप माइनस देंगे, सी में आप लोग यहाँ पर पॉजिटिव देंगे। अब यहाँ पर दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव है तो कोई भी पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा और इसकी वजह से जो एलईडी हम लोगों की यहाँ पर ऑन नहीं होगी। ऐसे ही डी में आप लोग यहाँ पर माइनस देंगे, ई में आप लोग यहाँ पर माइनस देंगे, एफ में आप लोग यहाँ पर प्लस देंगे और जी में आप लोग यहाँ पर माइनस देंगे। तो ऐसा जब हम लोग लॉजिक देंगे तो आप लोगों का यहाँ पर जो है टू नंबर रिप्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप Microcontroller से ये चीज़ कर रहे हैं तो आपको ध्यान देना है जो नेगेटिव है वो जीरो को रिप्रेजेंट करेगा और जो पॉजिटिव है वो वन को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये हम लोगों के बेसिक डिफरेंस है कॉमन कैथोड और कॉमन एनोड में। अब आप देखिए यहाँ पर सिर्फ हम लोगों का जो डिफरेंस है वो पॉजिटिव और नेगेटिव्स का है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो टू नंबर है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए आप लोगों ने ए बी डी ई और जी है, इन पांचों को आपने पॉजिटिव दिया और इसके जस्ट अपोजिट कॉमन एनोड में आप देखिए इन सबको आप लोगों ने माइनस दिया है या फिर नेगेटिव यहाँ पर वोल्टेज दी हुई है। तो यही बेसिक डिफरेंस है हम लोगों के कॉमन कैथोड और एनोड में। तो जिस समय आप लोग यहाँ पर प्रोग्राम लिखेंगे तो वहां पर आपको ध्यान देना है कि आप कॉमन कैथोड के लिए लिख रहे हैं या फिर कॉमन एनोड के लिए लिख रहे हैं और उसके अकॉर्डिंगली ही आप लोगों का जो कोडिंग है उसमें जीरोज और वंस जो है वो आप लिखते हैं।
अब आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देनी है, जो हम लोगों के यहाँ पर टर्मिनल्स है ना वो सीरियली लगे हुए हैं, A B C D E F G जो है आपको एक साथ दिख रहे हैं। तो एग्जैक्टली हार्डवेयर में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में आपको ऐसा मिल जाएगा और यहाँ पर आपको ऐसा देखने को मिल रहा है, बट प्रैक्टिकली जिस समय आप हार्डवेयर देखेंगे तो वहाँ पर ये जो हम लोगों के A B C D terminals हैं वो एक साथ नहीं होते हैं, उनका पैटर्न थोड़ा सा इधर उधर होता है। तो नेक्स्ट उस पैटर्न को हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कॉमन कैथोड और एक common anode seven segment display है और इंटरनली हम लोगों की जो एलईडीज हैं वो कुछ इस तरीके से इसमें फिक्स रहती हैं, ठीक है। कॉमन कैथोड में जितने भी यहाँ पर नेगेटिव टर्मिनल्स हैं वो आपस में इंटरकनेक्टेड रहेंगी, ठीक है, और कॉमन एनोड में जो पॉजिटिव टर्मिनल्स हैं वो आपस में इंटरकनेक्टेड रहती हैं। और अगर आप बात करें यहाँ पर पिन डिस्क्रिप्शन की, तो देखिए जो सबसे फर्स्ट हम लोगों की पिन है ये जी होती है, सेकंड हम लोगों की एफ है, थर्ड जो है वो हम लोगों की कॉमन कैथोड है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं हम लोगों की ग्राउंड होगी, यहाँ पर आपको ग्राउंड देना होगा। इसके बाद हम लोगों की जो फोर्थ पिन है वो ए है, फिफ्थ पिन हमारी बी है, सिक्स्थ हम लोगों की ई है, सेवेंथ डी, एट्थ आपका फिर से ग्राउंड, नाइन्थ यहाँ पर जो है वो सी है और टेंथ जो है वो डीपी या फिर डेसिमल पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये हम लोगों की जो कॉमन टर्मिनल्स हैं यहाँ पर दो हैं, तो इसमें से किसी एक टर्मिनल को ही आप यहाँ पर ग्राउंड करेंगे, ठीक है। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है दोनों को ग्राउंड करना, वैसे दोनों को भी कर सकते हैं बट एक को भी करके आप यहाँ पर काम चला सकते हैं। सेम ऐसे ही कॉमन एनोड के केस में भी हम लोगों की जो यहाँ पर पिन डिस्क्रिप्शन है वो सेम रहती है, बस यहाँ पर डिफरेंस ये है कि आप लोगों का जो कॉमन टर्मिनल है इसको यहाँ पर हम लोगों ने वीसीसी या फिर आप कह सकते हैं प्लस वोल्टेज आपने देनी होती है। सो नेक्स्ट इसके बाद हम लोग यहाँ पर डिजिट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए अपने पैटर्न्स को देख लेते हैं। फिलहाल पहले मैं यहाँ पर कॉमन कैथोड की बात करता हूँ, फिर कॉमन एनोड में हम लोग देख लेंगे। सो सपोज कीजिए अगर आप यहाँ पर जीरो नंबर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग कॉमन कैथोड के केस में आप लोगों को जो ए है, बी, सी, डी, ई और एफ, इन सबको वन वन देना होगा। तो ये हम लोगों ने यहाँ पर वन वन दे दिए और जी जो है इसको आप यहाँ पर ऑफ रखेंगे या फिर आप कह सकते हैं इसको आप जीरो देंगे और डीपी जो है इसको भी हम लोग यहाँ पर जीरो देंगे, ठीक है। तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पर हेक्स जो नंबर है वो निकालना चाहें तो वो आप निकाल सकते हैं, ये हम लोगों का एफ सिक्स आएगा। सेम ऐसे अगर आप यहाँ पर वन रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग जो यहाँ पर बी और सी है इन एलईडीज को ऑन करेंगे तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर बी और सी में वन वन देना होगा, रेस्ट को आप लोग यहाँ पर जीरो रखेंगे। तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पर हेक्स निकालते हैं तो सिक्सटी आपको मिलेगा। सेम ऐसे ही टू के लिए आप अगर आप देखें तो यहाँ पर ए बी जी ई और डी हम लोगों को ऑन करना होगा। तो देखिए ए बी डी ई और जी हम लोगों ने ऑन कर लिया, बाकियों को हमने ऑफ रखा या फिर जीरो रखा, तो इसके करस्पॉन्डिंग हेक्स हम लोगों को डी ए मिलेगा। सेम ऐसे ही आप लोग बाकी हम लोगों के जो नंबर्स हैं उनके लिए भी अपने पैटर्न्स निकाल सकते हैं और उसके करस्पॉन्डिंग जो हम लोगों का यहाँ पर हेक्स नंबर आएगा वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
तो ये जो हम लोगों की टेबल है इसको आप हो सके तो कहीं पर नोट डाउन करके रख लीजिएगा, क्योंकि जब हम लोग इसकी प्रोग्रामिंग करेंगे तो बार बार आप लोगों को यहाँ पर जो पैटर्न्स है उनको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और थोड़ा सा आपको काम आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों की है जीरो से लेकर सेवन तक की नंबर्स। इसके बाद हम लोगों का यहाँ पर जो एट डिजिट है उसके लिए सारी ही एलईडीज को हमको ऑन करना पड़ेगा डीपी को छोड़ के। तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो यहाँ पर हेक्स बनेगा वो एफ ई बनेगा। सेम ऐसे आप यहाँ पर नाइन के लिए भी देख सकते हैं, ये हम लोगों का एफ सिक्स बनेगा। और आप चाहें तो इसके बाद अपने जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनके लिए भी देख सकते हैं। तो ए से लेके एफ तक मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं, तो इनको भी आप यहाँ पर नोट डाउन करना चाहें तो कर सकते हैं। सो नेक्स्ट इसके बाद हम लोग यहाँ पर कॉमन एनोड के पैटर्न्स को देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर कॉमन कैथोड और एनोड में सिर्फ यही डिफरेंस है कि जहाँ आप कैथोड में ज़ीरो यूज़ करते थे वहाँ हम लोग एनोड में वन यूज़ करेंगे, वहाँ अगर आप वन यूज़ करते थे तो यहाँ पर ज़ीरो यूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हम लोगों का डिजिट ज़ीरो है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यहाँ पर जी और जो डीपी है इसको वन वन देंगे। ऊपर आप लोगों ने देखा होगा कॉमन कैथोड में यहाँ पर हम लोगों ने जीरो जीरो दिया था, रेस्ट को वन दिया था, बट यहाँ पर लॉजिक जस्ट उल्टा हो जाएगा, आपके जीरोस की जगह वन आ जाएंगे और वंस की जगह जीरो आ जाएंगे। और इसके करस्पॉन्डिंग आप यहाँ पर हेक्स निकालना चाहे तो निकाल सकते हैं, ये आपको जीरो थ्री मिल जाएगा, ठीक है। इसको वैसे फाइंड आउट करने की आपको ज़रूरत वैसे है भी नहीं, ठीक है, क्योंकि आप लोग यहाँ पर जस्ट कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपने कॉमन कैथोड का। कॉमन कैथोड में देखिए हम लोगों का जो जीरो है उसका पैटर्न आया था एफ सी, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ पर कॉमन एनोड में निकालना चाहते हो तो आपको सिंपली यहाँ पर एफ एफ से इसको माइनस कर लेना है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर एफ एफ से माइनस करेंगे एफ सी को तो आपको सिंपली यहाँ पर मिल जाएगा जीरो थ्री। सेम ऐसे ही बाकियों के लिए भी आप लोग अपना जो पैटर्न्स है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं और क्रॉस चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो डायरेक्टली ये मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। एफ एफ में से माइनस कर लीजिए अपने कॉमन कैथोड का जो हेक्स आया है तो आपको कॉमन एनोड का यहाँ पर ऑटोमेटिकली मिल जाता है, ठीक है। तो इनको भी आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा नोट डाउन करके रखना चाहें तो रख सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पर जो है कॉमन कैथोड को ही यूज़ करूँगा, बट अगर आप लोगों के पास कॉमन एनोड है तो आपको ये पैटर्न्स यहाँ पर यूज़ करने पड़ेंगे। सो, इसके बाद ये हम लोगों के कॉमन एनोड के एट से लेके एफ तक के पैटर्न्स हैं, इनको भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आप देखिए हम लोगों के पास यहाँ पर और भी टाइप्स के सेगमेंट डिस्प्लेज हो सकते हैं। हम लोगों का जो Seven Segment Display है इसका एक डिसएडवांटेज ये था कि यहाँ पर आप लोग सारे के सारे जो अल्फाबेट्स होते हैं उनको रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। तो इस डिसएडवांटेज को ओवरकम करने के लिए हम लोगों के पास यहाँ पर अलग अलग टाइप्स की और भी सेगमेंट डिस्प्लेज होती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों की 14 सेगमेंट डिस्प्ले है और ये हम लोगों की 16 सेगमेंट डिस्प्ले है, ठीक है। तो नेक्स्ट इसके बाद हम लोग सेवन सेगमेंट को अपने सिमुलेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कॉमन एनोड है और ये हम लोगों का कॉमन कैथोड है। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो कॉमन टर्मिनल है इसको वीसीसी दे दिया कॉमन एनोड के केस में, और कॉमन कैथोड के केस में आप लोगों ने इसको ग्राउंड दे दिया है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर अलग-अलग बटन्स कनेक्ट किए हुए हैं, ठीक है, और इन बटन्स के थ्रू हम लोग बेसिकली यहाँ पर अपने जो पैटर्न्स हैं उनको बनाएंगे, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से प्ले करता हूँ। Now suppose अगर आप लोगों ने यहाँ पर कॉमन एनोड में वन लिखना है तो आप लोगों को यहाँ पर बी और सी जो है इन दोनों ही जो एलईडीज हैं इनको ऑन करना होगा। तो इनको ऑन करने के लिए बेसिकली आप जो बी है इसको प्रेस कीजिए और सी को प्रेस कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देखिए हम लोगों की ये दोनों एलईडीज ऑन हो गई और इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का यहाँ पर वन जो है वो रिप्रेजेंट हो जाएगा। सेम ऐसे ही अगर आप सपोज कीजिए यहाँ पर थ्री रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ए को भी ऑन करना पड़ेगा और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जी को ऑन करना पड़ेगा और साथ ही आपको डी को ऑन करना पड़ेगा। तो ऐसे आप लोग यहाँ पर क्या है थ्री को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ऐसे आप अलग-अलग पैटर्न्स यहाँ पर बना सकते हैं। तो सेम ऐसे ही यहाँ पर हम लोगों का कॉमन कैथोड के केस में भी होगा, ठीक है। आपको यहाँ पर ए को ऑन करना पड़ेगा, बी को ऑन करेंगे, सी को ऑन करेंगे, डी को ऑन करेंगे और जी को अगर आपको ऑन करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर थ्री रिप्रेजेंट हो जाएगा। बट यहाँ पर जो बेसिक डिफरेंस है वो यही है कि आपका कॉमन कैथोड के केस में देखिए हम लोगों के यहाँ पर क्या है पॉजिटिव्स हैं और कॉमन एनोड के केस में आप लोगों के यहाँ पर नेगेटिव्स हैं। यहाँ पर कॉमन एनोड में आप लोगों ने जो कॉमन टर्मिनल है उसको पॉजिटिव दिया है, कॉमन कैथोड के केस में आप लोगों ने जो कॉमन टर्मिनल है इसको नेगेटिव दिया है। सो आई होप आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। uh, फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा मेरे साथ, बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।